राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह बड़ों को चरण स्पर्श, छोटों को प्यार और बराबर वालों को नमस्कार करती हूँ। आज मैं आपको कार्तिक मास के महात्म्य का दसवां अध्याय सुनाने जा रही हूँ। अब तक हमने नौ अध्याय सुने हैं। अगर आपका कोई भी अध्याय सुनने से छूट गया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक छोड़ दूंगी, आप वहां से अपना छूटा हुआ अध्याय सुनकर पुण्य लाभ कमा सकते हैं। और अगर आपको यह अध्याय अच्छा लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें भी कार्तिक मास के महात्म्य को सुनने का संपूर्ण फल प्राप्त हो और आपको इसका पुण्य लाभ मिले। और हमेशा की तरह आपसे एक करुण रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरा आगे आने वाला वीडियो सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद। आइए अब हम कार्तिक मास के महात्म्य का दसवां अध्याय सुनते हैं। कार्तिक मास सभी मासों में उत्तम मास है। राजा पृथु ने नारद मुनि से कहा कि हे मुनिवर, आपके मुख से कार्तिक मास का महात्म्य सुनकर मैं कृतकृत्य हो गया। आज मेरा जीवन सफल हो गया। आज मैं और मेरा परिवार धन्य हो गया। आप मुझे कार्तिक मास का महात्म्य सुनाने आए हैं। हे मुनिवर, कार्तिक मास के महात्म्य को सुनने मात्र से समस्त पाप धुल जाते हैं। हे मुनीश्वर, आज मैं आपके मुख से पाप नाशक स्रोत को भी सुनना चाहता हूँ। आपने मुझे कार्तिक मास जैसे पवित्र मास के महात्म्य का श्रवण कराया, जिसको सुनने मात्र से सभी पापों का क्षय हो जाता है। कार्तिक मास यानी राधा दामोदर मास में जो केशव भगवान के नाम का संकीर्तन करते हैं, वही मनुष्य संसार में पुण्य आत्मा है। जो लोग कार्तिक मास में भगवान केशव का कीर्तन करते हैं वे धन्य हैं। नारद मुनि बोले कि हे राजन, तुम श्रेष्ठ विष्णु भक्त हो और तुम्हारे भक्ति युक्त वचन सुनकर मैं बहुत प्रसन्न हुआ। हे राजन, जिस मनुष्य का जीवन धर्म में दिन रात लगा रहता है वही सच्चा वैष्णव भक्त है। कार्तिक मास की महिमा का वर्णन तो ब्रह्मा, महेश, इंद्र आदि देवता भी करने में असमर्थ हैं। हे राजन, कार्तिक मास में पवित्र तीर्थों में जाकर पवित्र नदियों में तीन डुबकी लगाने मात्र से ही मनुष्य के जीवन भर के समस्त पाप धुल जाते हैं। हे राजन, आज मैं तुम्हें एक प्राचीन पाप नाशनी कथा सुनाता हूँ। पूर्व काल में वेद शर्मा नाम का एक महान तपस्वी ब्राह्मण था। वह तीर्थ यात्रा किया करता था। वह बड़ा ही सत्य वक्ता, जितेंद्रिय, धार्मिक प्रवृत्ति और वेद शास्त्र का ज्ञाता था। वह पितरों के निमित्त तर्पण आदि किया करता था। उसे चारों वेदों और शास्त्रों का पूर्ण ज्ञान था। वह हमेशा सत्य बोलता था और भगवान हरि की पूजा पाठ, यज्ञ, हवन में हमेशा लगा रहता था।
वैष्णव जनों के साथ उसकी संगति रहती थी। वह तीनों कालों के ज्ञाता, दयावान व ब्रह्मचारी था। एक बार की बात है, कार्तिक का महीना था। मुनि वेद शर्मा गंगा के किनारे स्नान करके लौट रहे थे। उसी समय उन्होंने अपने सामने सात पुरुषों को देखा जो किसी दूसरे पिशाच की भांति प्रतीत हो रहे थे। उनका संपूर्ण रंग काला और नीले रंग का था। वे वट वृक्ष के पेड़ पर उल्टे लटके हुए थे। वे सातों पिशाच बुरी तरह से चीख चिल्ला रहे थे। मुनिवेद शर्मा के हाथ में गंगा जल था तो उन्होंने डर कर वह गंगा जल उनके ऊपर छिड़क दिया। उसी क्षण वे सातों पिशाच मुनि के पास आकर हाथ जोड़कर खड़े हो गए और बोले कि हे भगवान, हे मुनिवर, आज आपके गंगा जल के छींटे हमारे ऊपर गिरा तो हमें पूर्व जन्म के सभी बातों का स्मरण हो आया। हे मुनिवर, आज आप हमारे लिए देवदूत बन करके आए हैं। आज आपके द्वारा ही हमारा उद्धार होगा। तब मुनि वेद शर्मा ब्राह्मण बोले कि हे नर पिशाचों, तुम्हारी यह दुर्गति किस कारण हुई? तुम सब एक एक करके मुझे बताओ। तुम्हारे दुखों को मैं अवश्य दूर करूँगा, क्योंकि महात्माओं का जीवन तो दूसरों के कल्याण के लिए ही हुआ है। तब उन सातों नर पिशाचों ने कहा कि हे मुनिवर, पूर्व जन्म में हम महिष्मती नगरी के धर्म गुरु नाम के एक ब्राह्मण के सात पुत्र थे। हम सातों ही भाई थे, लेकिन एक ब्राह्मण कुल में जन्म लेकर भी हमने हमेशा बुरे कर्म किए। कभी भी ब्राह्मण कुल की मर्यादा का पालन नहीं किया, न ही कोई हमने व्रत उपवास दान पुण्य किया। हमारे माता पिता ने हमें बहुत धर्मानुसार शिक्षा दी, लेकिन हम सभी भाइयों की बुद्धि भ्रष्ट हो चुकी थी। हमने कभी अपने माता पिता की आज्ञा का पालन नहीं किया और न ही हमने कार्तिक माघ बैसाख मास में स्नान जप तप दान नहीं किया। कभी विष्णु भगवान के नाम की स्तुति नहीं करी। हमारी गलत संगत के कारण हमारे माता पिता ने हमें घर से निकाल दिया। हमारी प्रवृत्ति जुआ खेलने, चोरी चकारी करने, पर स्त्री गमन, झूठ बोलने, मांस मदिरा का सेवन करने में ही लगा रहा। तब हम सातों भाइयों ने जंगल में शरण ले ली। वहां हम हमारे दुष्ट मित्रों के साथ जंगली पशुओं को मारकर मांस खाने लगे, मदिरा पीने लगे और चोरी करने लगे और दुष्ट दुराचारी प्रवृत्ति के बन गए। तब एक बार हमें उस वन में एक हाथी दिखाई दिया। हम सातों भाइयों के दुष्ट दिमाग में उसे मारने का विचार आया। तब हमने उस हाथी को मारकर उसकी खाल और सींग निकाल कर के बेच दिया और खूब धन कमा लिया।
लेकिन कुछ ही वर्षों के बाद हम सबको क्षयरोग हो गया। हमारे आंतरिक अंगों में कीड़े पड़ गए और एक दिन हम सब भाइयों की बारी बारी से मृत्यु हो गई। हमारे पापों के कारण यमदूत हमें मुगदरों से मारते हुए यमपुरी में लेकर गए। तब हमारे पापों की संख्या ज़्यादा और पुण्य ज़ीरो होने के कारण हमें यमराज ने सात जन्म तक पिशाच की योनि में डाल दिया। हे मुनिवर, यह हमारा सातवां जन्म है। हे मुनिवर, आज आपके द्वारा हमारे ऊपर गंगा जल डालने से हमें पूर्व जन्म की सभी बातों का स्मरण हुआ। हे मुनिवर, पिछले छह जन्मों से हमें कोई देख भी नहीं सकता था, केवल इस सातवें जन्म में आप हमें देख पाए हैं। इससे लगता है कि हमारा उद्धार आपके ही हाथों होगा। हे देव, आप ऐसा कोई उपाय बताइए जिससे कि हमारे पापों का नाश हो। हे मुनिवर, आप बड़े ही पहुँचे हुए महात्मा व दयालु जान पड़ते हैं। तब मुनि देव शर्मा ने कहा कि हे नर पिशाचों, तुमने अज्ञानतावश पाप किया है, साथ ही तुम सत्य बोल रहे हो और तुम्हें तुम्हारे पाप कर्म का पश्चाताप भी हो रहा है। हे नर पिशाचों, मैं सत्य कहता हूँ, मेरे द्वारा ही आज तुम्हारा उद्धार होगा। हे नर पिशाचों, मेरे इस कमंडल में गंगा जल है। इस जल को अभिमंत्रित करके मैं तुम्हारे ऊपर अभी छिड़कता हूँ, तुम्हारा उसी समय उद्धार हो जाएगा। हे नर पिशाचों, कार्तिक का महीना चल रहा है, गंगा में कार्तिक स्नान करके आ रहा हूँ और मेरे इस कमंडल में गंगा जल है। मैं इस जल को अभिमंत्रित करके मैं तुम्हारे ऊपर अभी छिड़कता हूँ, तुम्हारा उसी समय उद्धार हो जाएगा। ऐसा कहकर मुनि ने कमंडल में रखे गंगा जल को वेद मंत्रों से अभिमंत्रित किया और उन सभी सातों पिशाचों के ऊपर छिड़का तो वे उसी समय पिशाच योनि को त्याग कर दिव्य देह धारण करके दिव्य वस्त्र पहनकर अलौकिक आभूषण पहनकर मुनि के सामने हाथ जोड़कर खड़े हो गए। उसी समय विष्णुदूत पुष्पक विमान लेकर के वहां आए। उन सभी ने मुनि की परिक्रमा करी, प्रणाम किया और विष्णुदूतों के साथ विमान में बैठकर विष्णुलोक में सुख भोगने के लिए चले गए। हे राजन, आज मैंने तुम्हें कार्तिक मास की पाप नाशिनी कथा सुनाई है। जो कोई भी मनुष्य इस महात्म्य को कार्तिक मास में सुनता है, पढ़ता है, सुनाता है, उन्हें कभी भी नरक की पीड़ा नहीं भोगनी पड़ती, उन्हें कभी भी नरक का भय नहीं सताता। नारद मुनि आगे बोले कि हे राजन, एक समय जब समुद्र का पुत्र जलंधर अपनी स्त्री वृंदा के साथ असुरों से सम्मानित हो सभा में बैठा था, तभी गुरु शुक्राचार्य जी उनके पास आए, जिनके तेज से सब दिशाएं प्रकाशमान हो रही थी। तब गुरु जी को आता देखकर असुरों सहित सागर पुत्र ने उठकर बड़े ही आदर से अपने गुरु शुक्राचार्य जी को प्रणाम किया और आदर सत्कार किया। तेजस्वी गुरु ने सबको आशीर्वाद दिया। फिर गुरु को एक दिव्य आसन पर बैठाकर सब दैत्य भी यथा स्थान पर बैठ गए। तब सागर पुत्र ने नम्रता से प्रश्न किया कि हे गुरुजी, राहु का सिर किसने काटा था? आप मुझे विस्तार से बताइए। इस पर उनके गुरु शुक्राचार्य जी ने विरोचन पुत्र हिरण्यकश्यपु और उसके धर्मात्मा पुत्र का परिचय देकर देवताओं और असुरों द्वारा समुद्र मंथन की कथा को संक्षेप में सुनाया और बताया कि जब समुद्र से अमृत निकला तो देव रूप बनकर राहु भी देवताओं की पंक्ति में बैठकर अमृत को पी गया। इस पर इंद्र के पक्षपाती भगवान विष्णु ने राहु का सिर काट डाला। यह सुनते ही जलंधर के नेत्र लाल हो गए। उसे बड़ा क्रोध आया। फिर उसने अपने धस्मर नामक दूत को बुलाकर गुरु का कहा हुआ सारा वृतांत सुनाया और आज्ञा दी, तुम शीघ्र ही इंद्रपुरी में जाकर इंद्र को मेरी शरण में लेकर आओ। धस्मर जलंधर का बड़ा ही निपुण दूत था। वह शीघ्र ही इंद्र की सुधर्मा नामक सभा में पहुँच गया और उसने जलंधर के शब्दों में इंद्र से कहा कि हे देवता धम, तुमने समुद्र को क्यों मथा और मेरे पिता के सब रत्नों को क्यों ले लिया? ऐसा करके तुमने अच्छा नहीं किया। यदि तुम अपना भला चाहते हो तो उन सब रत्नों सहित देवताओं के साथ मेरी शरण में आ जाओ, अन्यथा हे सुराधम, मैं सत्य कहता हूँ कि तेरा राज्य, तेरा ऐश्वर्य सब ध्वंस कर दूंगा। इंद्र यह सुनकर बहुत विस्मित हुआ और उसने कहा कि पहले सागर ने मेरे भय से सब पर्वतों को अपनी कुशी में क्यों स्थान दिया, मेरे शत्रु दैत्यों की क्यों रक्षा करी? इसी कारण से मैंने उसके सभी रत्न हरण किए हैं। मैं सत्य कहता हूँ कि मेरा द्रोही कभी सुखी नहीं रह सकता। इंद्र की बात सुनकर वह दूत शीघ्र ही जलंधर के पास आया और इंद्र की सारी बातें उसे कह सुनाई, जिसे सुनते ही दैत्य क्रोध के मारे अपने होठ काटने लगा और देवताओं को जीतने के लिए उसने उद्योग करना आरंभ कर दिया। फिर तो सब दिशाओं तथा पाताल से करोड़ों दैत्य जलंधर के पास पहुंच गए। शुंभ निशुंभ सेनापतियों को साथ लेकर जलंधर इंद्र से युद्ध करने लगा। शीघ्र ही इंद्र के नंदन वन में अपनी विशाल सेना उसने उतार दी। वीरों की शंख ध्वनि घोर गर्जन से इंद्रपुरी गूंज उठी। अमरावती छोड़ देवता उनसे युद्ध करने लगे। भयानक मार काट शुरू हो गई। दोनों पक्षों के आचार्य अपने अपने मृतकों को जीवित करने में लग गए। असुरों के आचार्य गुरु शुक्राचार्य अपनी मृत संजीवनी विद्या से और देव गुरु बृहस्पति द्रोणागिरी से औषधि लाकर मुर्दों को जीवित करने लगे।
इस पर जलंधर ने अपने गुरु शुक्राचार्य जी से क्रोधित होकर कहने लगा कि हे गुरुवर, मेरे हाथ से मारे हुए देवता वापस कैसे जीवित हो रहे हैं? उनको जीवित करने वाली औषधि तो आपके पास है, फिर ये कैसे संभव हो रहा है? इस पर गुरु शुक्राचार्य जी ने कहा कि बृहस्पति द्रोणागिरी से औषधि लाकर देवताओं को जीवित कर रहे हैं। यह सुनकर जलंधर और भी क्रोधित हो गया। तब शुक्राचार्य ने जलंधर से कहा कि तुम क्रोधित क्यों होते हो? यदि तुम्हारे अंदर शक्ति है तो तुम द्रोणागिरी पर्वत को उखाड़ कर समुद्र में क्यों नहीं फेंक देते? अगर तुम ऐसा करोगे तो गुरु बृहस्पति कभी भी मरे हुए देवताओं को जीवित नहीं कर पाएंगे। तब मेरे इस कथन की सत्यता भी प्रमाणित हो जाएगी। इस पर जलंधर क्रोधित हो गया और शीघ्र ही द्रोणागिरी पर्वत पर पहुंच गया और अपनी भुजाओं के द्वारा उसे जड़ से उखाड़कर समुद्र में फेंक दिया। जलंधर ने यह सारा कार्य किया, लेकिन इसमें उसकी कोई महानता नहीं थी। यह सब कुछ भगवान शंकर का तेज था। इसमें जलंधर की कोई विचित्रता नहीं थी। उसके बाद वह सागर पुत्र युद्ध भूमि में आकर बड़े वेग से देवताओं के साथ युद्ध करने में लग गया। जब गुरु बृहस्पति औषधि लेने के लिए द्रोणागिरी पर्वत पर पहुंचे तो उन्हें द्रोणागिरी पर्वत ही दिखाई नहीं दिया, वहां उन्हें सूना मैदान दिखाई दिया। तब गुरु बृहस्पति भयभीत होकर देवताओं के पास आए और बोले कि यह युद्ध बंद कर दो, तुम लोग अब जलंधर को नहीं जीत पाओगे। अब मेरे पास मरे हुए देवताओं को जीवित करने के लिए संजीवनी बूटी भी नहीं है। पहले इंद्र ने भगवान शंकर का अपमान किया था, यह सब उसी का दोष है। यह सुनकर देवता युद्ध की आशा त्याग कर अत्यंत व्याकुल हो इधर उधर भाग निकले। सिंधु सूत निर्भय होकर अमरावती में प्रविष्ट हो गया। इंद्र आदि सब देवताओं ने गुफाओं में और पर्वतों की कंदराओं में जाकर के शरण ले ली। इस प्रकार नारद मुनि ने राजा पृथु को कार्तिक मास का महात्म्य सुनाया। सूत जी आगे बोले कि हे ऋषियों, यह मैंने तुम्हें कार्तिक मास के महात्म्य को सुनाया, अब और तुम्हारी क्या सुनने की इच्छा है? राजा पृथु आगे बोले कि हे नारद मुनि, कार्तिक मास में पलाश के पेड़ की पूजा करने का क्या महात्म्य है, कृपा करके आप हमें वह भी सुनाइए, मेरी सुनने की अपार इच्छा है। तब नारद मुनि राजा पृथु से बोले कि हे राजन, कार्तिक मास में पलाश के पेड़ की पूजा करने का बहुत अक्षय फल मिलता है। विष्णु भगवान कहते हैं कि पलाश का वृक्ष साक्षात हरि का रूप है।
कार्तिक मास में इसकी पूजा अवश्य करनी चाहिए। सब कामनाओं को पूरा करने वाला, महापापों का नाश करने वाला यह पलाश का पेड़ है। पलाश के तीन पत्तों में से बीच के पत्ते में स्वयं भगवान विष्णु का वास, बाएं तरफ के पत्ते में ब्रह्मा जी का और दाहिने तरफ के पत्ते में शिवजी महाराज का वास होता है। जो मनुष्य नित्य ही पलाश के पत्तों में भोजन करता है वह एक हजार अश्वमेध यज्ञों का फल पाता है। कार्तिक मास में पलाश के पेड़ की पूजा मुक्ति देने वाला बताया है। जो मनुष्य कार्तिक मास में पलाश के पेड़ को दूध से सींचता है वह भगवान विष्णु के परम पद को प्राप्त होता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। नारद मुनि आगे बोले कि जो नित्य प्रातः उठकर कार्तिक मास में पलाश के पेड़ के दर्शन करता है वह परम पद को प्राप्त होता है। पलाश का वृक्ष सब देवताओं का आधार और धर्म का साधन है, इसलिए जिस स्थान पर पलाश का वृक्ष मिले अवश्य उसकी पूजा करनी चाहिए। जैसे सब वर्णों में ब्राह्मण मुख्य माना गया है, उसी तरह से सभी वृक्षों में ब्रह्म वृक्ष अर्थात पलाश का वृक्ष है, जिसके मूल में महादेव जी, स्कंद में स्वयं शूलधर शिव और शाखाओं में भगवान रुद्र, पुष्पों में त्रिपुरांतक, पत्तों में शिव, फलों में गणपति, छाल में गंगा, मज्जा में भगवान और छोटी शाखाओं में ईश्वर का वास होता है। ये सब ही शिव के प्यारे हैं। इसलिए शत्रु के लिए, पापों के नाश के लिए, मनोरथ को पूरा करने के लिए कार्तिक मास में पलाश के पेड़ की पूजा करनी चाहिए। इसके पूजन करने, ध्यान करने से सभी दुखों का नाश हो जाता है। कार्तिक मास में पलाश के पेड़ की पूजा करने से घर में धन धान्य की वृद्धि होती है। पलाश का पेड़ और पलाश के पेड़ के फूल भगवान महादेव को अधिक प्रिय है। कार्तिक मास में अकेले पलाश के पेड़ की पूजा करने मात्र से धन संपन्नता, रिद्धि सिद्धि, दीर्घायु, संतान सुख की प्राप्ति होती है। कार्तिक मास में पलाश के पेड़ और फूल के दर्शन करने मात्र से मनुष्य के सभी पाप क्षीण हो जाते हैं। पलाश के पेड़ के फूलों से भगवान शिव का श्रृंगार किया जाए तो घर में धन वर्षा होने लगती है। भगवान को यह फूल सबसे अधिक प्रिय है। पलाश के पेड़ के दो तरह के फूल आते हैं, लाल और सफ़ेद फूल। सफ़ेद फूल भगवान महादेव को चढ़ाने से धन धान्य में वृद्धि होती है और लाल फूल चढ़ाने से पुत्र पौत्र यश वैभव बढ़ता है। पलाश के पेड़ में ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों देवताओं का वास होता है। पलाश के पेड़ को ढाक और टेसू के नाम से भी जाना जाता है। इस पेड़ के साथ में एक मुहावरा भी जुड़ा हुआ है, ढाक के तीन पात। पलाश के लाल फूलों को जंगल की आग के नाम से भी जाना जाता है। पलाश के फूलों को घर में रखने से लक्ष्मी जी की कृपा बरसने लग जाती है।
इसकी एक पौराणिक कहानी है कि भगवान शिव और माता पार्वती के एकांत के समय को अग्निदेव ने भंग किया था तो उन्हें शाप ग्रह होकर वृक्ष के रूप में जन्म लेना पड़ा था। वह पेड़ पलाश का था। पलाश की लकड़ी से यज्ञोपवीत संस्कार किया जाता है। पलाश का पेड़ सुख समृद्धि का प्रतीक है। पलाश के पेड़ को यज्ञ, हवन आदि कार्यों में उपयोग किया जाता है। पलाश का पूरा ही पेड़ उपयोगी है। इसका तना, जड़, फूल, पत्ते सभी उपयोगी है। पलाश के फूलों से रंग भी बनाए जाते हैं। कार्तिक मास के इस अध्याय में आज मैं आपको भीष्म पंचक व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ। आइए अब हम कार्तिक मास में सुनी जाने वाली भीष्म पंचक व्रत कथा सुनते हैं। सभी कहानियों के साथ में भीष्म पंचक व्रत कथा सुनने का बहुत पुण्य फल मिलता है। एक समय राजा परीक्षित ने महात्मा व्यास जी से पूछा कि हे भगवान, हमें कार्तिक मास की कथा आपने सुनाई, उससे भी एकादशी से लेकर पूर्णिमा तक इन पांच दिनों को भीष्म पंचक के नाम से क्यों जाना जाता है, इस संबंध में हम जानना चाहते हैं और इन पांच दिनों के व्रत करने वालों को क्या लाभ होता है। महात्मा व्यास जी ने कहा कि हे परीक्षित, तुम ध्यान से सुनो। कुछ समय पहले काशीपुरी में बहुत ही निर्धन सोमेश्वर नाम का ब्राह्मण रहता था। उसका शरीर बहुत ही कमजोर था, परंतु वह भगवान विष्णु का परम भक्त था। कार्तिक मास में वह रोज गंगा स्नान करता और भगवान विष्णु का पूजन करता था। एक दिन वह बुखार से पीड़ित हुआ गंगा स्नान करने के लिए गया। उससे घाटों की सीढ़ियां उतरी नहीं जा रही थी। किसी तरह वह घाटों की सीढ़ियां उतरकर गंगा जी तक पहुंच गया और गंगा स्नान करके वहीं बैठ गया। पूरे दिन वह वहीं बैठा रहा और फिर संध्या में संध्या उपासना करने लगा। वहीं पर वृद्ध ब्राह्मण के रूप में भगवान विष्णु अपने भक्त पर कृपा करने के लिए पहुंच गए। भगवान ने ब्राह्मण को बड़े कष्ट में देख करके पूछा कि हे ब्राह्मण, तुम्हारी स्थिति तो गंगा स्नान करने जैसी नहीं लग रही है, फिर भी तुम ऐसी अवस्था में स्नान करने के लिए क्यों आए हो? कहो, क्या चाहते हो? ऐसे वचन सुनकर वृद्ध ब्राह्मण ने भगवान से कहा कि हे भगवान, मैं बहुत गरीब ब्राह्मण हूँ, इस संसार से अपमानित हूँ और तकलीफ पा रहा हूँ, इसी कारण मैं हमेशा परेशान रहता हूँ। यदि आप कोई उपाय बता सकते हो तो कृपा करके मेरे ऊपर दया कीजिए। ब्राह्मण के ऐसे वचन सुनकर भगवान रूपी ब्राह्मण ने कहा कि हे ब्राह्मण सुनो, यह कार्तिक का महीना चल रहा है। इसमें शुक्ल पक्ष की एकादशी से लेकर पूर्णिमा तक जो यह पांच दिन के व्रत करता है उसको भीष्मक पंच के नाम से पुकारा जाता है। पांच दिनों में तुम गंगा के पुत्र महात्मा भीष्म को जल दान दो।
गंध, अक्षत, पुष्प से उनका पूजन करो और भगवान विष्णु की पूजा तुलसी, पुष्प आदि से करो। इससे तुम्हारे सभी कष्ट दूर हो जाएंगे और तुम इस संसार के सभी सुखों को भोग कर मरने के बाद विष्णु लोक को पाओगे। हे ब्राह्मण, महाभारत की लड़ाई में जब महात्मा भीष्म शरसैया पर सोए हुए थे, उस वक्त अपने प्रिय अर्जुन को उन्होंने सब प्रकार का राज, धर्म, व्यवहार, धर्म ज्ञान, धर्म कहा था। उस समय अर्जुन के सखा कृष्ण वहीं पर थे। जब भीष्म से कृष्ण ने कहा कि हे पितामह, जो मनुष्य कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी से लेकर पूर्णिमा तक तुम्हारे नाम से जल देगा और आपकी पूजा करेगा, वह पूजा मैं स्वीकार करूंगा और उसके सभी कष्टों को दूर कर दूंगा। अतः हे ब्राह्मण, तू इस भीष्म पंचक में महात्मा भीष्म का पूजन कर, इसके करने से तेरे सभी कष्ट दूर हो जाएंगे। उसके बाद उस ब्राह्मण ने भी कार्तिक मास के भीष्म पंचक व्रत किए, जिससे वह सभी सुखों को भोग कर मरने के बाद विष्णु लोक को प्राप्त हुआ। इसलिए कार्तिक मास में महात्मा भीष्म का व्रत करना चाहिए, इससे सर्व आनंद और अंत में मोक्ष की प्राप्ति होती है। एक बार एक राजा था, उसके पुत्र का नाम शुभंकर था। जब वह राजा वृद्ध हो गया तो उसने कार्तिक मास में यज्ञ हवन करवाया। वह यज्ञ में 501 गायें ब्राह्मणों को दान कर रहा था। उस यज्ञ में उस राजा का पुत्र भी बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहा था। वह यज्ञ के आयोजन की जिम्मेदारी को बहुत अच्छे से संभाल रहा था। तब उसने सुना कुछ पंडित आपस में बातें कर रहे थे। वे पंडित कह रहे थे कि राजा यज्ञ तो करवा रहे हैं, लेकिन 501 गायें जो दान में दे रहे हैं वे सभी बूढ़ी, बीमार और दूध देने वाली नहीं हैं। ऐसी गायें दान करने से अच्छा है कि वो गायें दान ही न करें। हम ऐसी गायें घर ले जाकर के क्या करेंगे? ये गायें कितने दिन जीवित रहेगी और न तो ये दूध देती हैं और बीमार भी हैं, हम इन्हें क्या खिलाएंगे? जब राजा के पुत्र शुभंकर ने यह सुना तो उसे बहुत दुख हुआ। वह उसी समय अपने माता-पिता के पास महल में गया और अपने माता-पिता से बोला कि हे माँ, हे पिताजी, आप यज्ञ में जो गायें दान कर रहे हैं वे सभी गायें बीमार, बूढ़ी और दूध न देने वाली हैं। हे पिताजी, आप वो गायें दान न करें, बल्कि स्वस्थ, सुंदर और दुधारू गायों का ही दान करें। मैं ऐसी गायें दान में नहीं देने दूंगा। पिता पुत्र में लड़ाई हो गई। वृद्ध राजा ने कहा कि पुत्र, अगर मैं 501 दुधारू गायें दान में दूंगा तो तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं बचेगा, पूरा राजकोष खाली हो जाएगा। तब पुत्र ने कहा कि पिताजी, राजकोष खाली हो तो हो जावे, लेकिन यज्ञ में दूध देने वाली गायें ही दान में दी जाएगी। तब गुस्से में आकर राजा ने अपने पुत्र से कहा कि जा, मैं तुझे भी धर्मराज जी को दान में देता हूँ।
उसी समय वह उनका पुत्र महल छोड़कर जाने लगा। माँ ने अपने पुत्र को बहुत समझाया, लेकिन पुत्र ने माँ को प्रणाम किया और महल छोड़कर जाने लगा। तब उसकी माता ने अपने पुत्र से कहा कि पुत्र, मैं तुम्हें एक सीख देती हूँ, जाने से पहले तुम मेरी इस सीख को याद करो। भगवान शिव को याद करना हो तो बैल के पास जाना, भगवान कृष्ण की स्तुति करनी हो तो गाय के पास जाना और धर्मराज जी को याद करना हो तो भैंसे के पास जाना। पुत्र ने अपने माता पिता को प्रणाम किया और वन में जाकर स्तुति करने लगा। वन में जाकर वह एक भैंसे के पास बैठ गया और आठ दस दिन तक उसने अन्न जल त्याग दिया और कठोर तपस्या करने लगा। तभी वहां धर्मराज जी देव विमान लेकर आए और बोले कि पुत्र उठ, मैं तेरी तपस्या से प्रसन्न हुआ। पुत्र, मैं तुझे लेने के लिए आया हूँ। पुत्र, मैं तुझे लेने के लिए पुष्पक विमान लेकर आया हूँ। तब धर्मराज जी ने उसे बैकुंठ का वास दिया। इसलिए कहते हैं कि अगर गाय दान करें तो चाहे वह एक गाय ही दान में दे, लेकिन वह स्वस्थ, तंदुरुस्त और दूध देने वाली गाय बछड़ा सहित दान में देनी चाहिए। इस तरह आज मैंने आपको कार्तिक मास के महात्म्य का दसवां अध्याय सुनाया। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।